हेलो दोस्तों, बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिहार के तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे। तो फटाफट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछें। आज की पहली खबर, डिप्टी सीएम बनने के बाद तेजस्वी यादव को जेड कैटेगरी सुरक्षा, बुलेट प्रूफ कार में चलेंगे, सुरक्षा में 40 कमांडो जवानों के साथ चलेंगे। जी हां, बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की महागठबंधन सरकार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव को उप मुख्यमंत्री बनते ही राज्य सरकार ने जेड कैटेगरी का सुरक्षा कवर दे दिया है। तेजस्वी के पास नेता विरोधी दल के नाते अब तक वाई कैटेगरी की सिक्योरिटी थी, जिसे सरकार ने अपग्रेड कर दिया है। तेजस्वी अब बुलेट प्रूफ कार से चलेंगे और उनकी सुरक्षा में करीब 40 कमांडो और जवान हमेशा तैनात रहेंगे। अधिक जानकारी के लिए बता दें कि तेजस्वी यादव को जेड कैटेगरी की सुरक्षा में हमेशा 40 गोरखा जवान, बीएमपी जवान और स्पेशल ब्रांच के अधिकारी घेरे रहेंगे। बुलेट प्रूफ कार से लेकर बाकी सुरक्षा इंतजाम चालू हो गया है। तेजस्वी गुरुवार को घर से बाहर नई सुरक्षा व्यवस्था में ही निकले हैं। तेजस्वी के काफिले में उनके बुलेट प्रूफ कार के अलावा सात गाड़ियां एस्कॉर्ट में चलेगी, जिस पर सुरक्षा में लगे अधिकारी और जवान होंगे। बड़ी खबर, बिहार में 15 अगस्त के बाद मंत्रिमंडल विस्तार, उपराष्ट्रपति बनने के दावे को नीतीश कुमार ने बताया जोक, बोले किसके इशारे पर क्या हुआ सब जानते हैं। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बिहार में जल्द ही मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। नीतीश ने यह भी साफ तौर पर कहा है कि विपक्ष अब एकजुट होकर आगे बढ़ेगा। उपराष्ट्रपति के एडजस्टमेंट की बात पर नीतीश ने कहा कि एक आदमी ने कहा कि मैं उपराष्ट्रपति बनना चाहता था, क्या मजाक है या फर्जी है? मेरी ऐसी कोई इच्छा नहीं थी। क्या वे भूल गए कि हमने उन्हें राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में कितना समर्थन दिया है? वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बार फिर से बीजेपी पर हमला करते हुए कहा कि सबको पता है कि कौन लोग क्या बोल रहे थे, किसके इशारे पर बोल रहे थे, यह भी सबको पता है। जब यह पूछा गया कि क्या अमित शाह के इशारे पर उनके छोटे नेता हमला बोल रहे थे, तो मुख्यमंत्री ने कहा क्या कुछ हो रहा था, यह पब्लिक डोमेन में है। साथ ही मुख्यमंत्री से जब पूछा गया कि मंत्रिमंडल का विस्तार कब किया जाएगा, तो उन्होंने साफ कहा कि बहुत जल्द मंत्रिमंडल का विस्तार कर दिया जाएगा। हालांकि उन्होंने तारीख नहीं बताई है। कयास लगाया जा रहा है कि 15 अगस्त के बाद कभी भी मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। वहीं अगली बड़ी खबर है, नीतीश सरकार में आरजेडी से कौन कौन बनेगा मंत्री, लालू से लिस्ट पर मोहर लगवाने दिल्ली गए तेजस्वी यादव। जी हां, महागठबंधन सरकार के मंत्रिमंडल का विस्तार 15 अगस्त के बाद होने का अनुमान है। इसी बीच कल डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव अपने पिता और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए पटना से दिल्ली के लिए रवाना हुए। माना जा रहा है कि लालू यादव से मिलकर तेजस्वी यादव कोटे से बनने वाले संभावित मंत्रियों के नाम पर चर्चा करेंगे। गौरतलब है कि अभी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने शपथ ली है। मंत्रिमंडल के अन्य सदस्यों का शपथ होना बाकी है।
अगली बड़ी खबर, तेजस्वी यादव का खुला चैलेंज, आओ सीबीआई आओ ईडी, मेरे घर में ही दफ्तर खोल लो, सरकार बनाकर बोल्ड हो गए हैं तेजस्वी यादव। जी हाँ, बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अगुवाई में दूसरी बार महागठबंधन सरकार के डिप्टी सीएम बने आरजेडी नेता तेजस्वी यादव बम बम है और बहुत बोल्ड हो गए हैं। तेजस्वी यादव ने गुरुवार को मीडिया से बात करते हुए केंद्रीय जांच एजेंसियां सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स को खुला चैलेंज करते हुए कहा कि मेरा न्योता है सीबीआई, इनकम टैक्स और ईडी को कि आओ आकर मेरे घर में ही अपना दफ्तर खोल लो। आरजेडी नेता इस मौके पर खुलकर बोले कि हम वो तेजस्वी यादव नहीं जिसको मूछ भी नहीं था तब सीबीआई ने केस किया था, इतने दिन हो गए, क्या हुआ इसमें? अब तो हमारे पास सात साल का अनुभव है, इसमें दो बार नेता विरोधी दल रह लिए, दो बार डिप्टी सीएम बन गए। वही बड़ी खबर, बीजेपी के नीतीश कुमार को खुली चुनौती, अकेले चुनाव लड़कर दिखाए, लोकसभा व विधानसभा चुनाव अकेले लड़ेगी भाजपा। जी हां, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने कहा कि आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव पार्टी अकेले लड़ेगी, अपने दम पर दोनों चुनाव जीतेगी। उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अकेले चुनाव लड़ने की चुनौती दी। उन्होंने कहा कि एनडीए से नाता तोड़ महागठबंधन की सरकार बनाने पर जदयू के प्रति जनता में भारी आक्रोश है। उन्होंने दावा किया कि पीएम नरेंद्र मोदी के काम के बदौलत केंद्र व राज्य में दो तिहाई बहुमत से अगली बार भाजपा की सरकार बनेगी। राज्य के हर बूथ पर पार्टी की बूथ कमेटी तैयार है। अब तक तिरसठ हजार पन्ना प्रमुख भी तैयार किए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह भाजपा पर पार्टी तोड़ने का आरोप लगा रहे हैं। इसके लिए पूर्व केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह को मोहरा बना रहे हैं। आरसीपी सिंह ने तो जदयू को मजबूत किया था। असली बात यह कि जदयू के नेता ही नीतीश कुमार को पसंद नहीं करते हैं। बड़ी खबर, बिहार में बीजेपी पलटेगी हारी बाजी, स्पीकर सिन्हा कर सकते हैं खेला, पंद्रह दिन बढ़ेगी नीतीश कुमार की टेंशन। जी हाँ, बिहार की राजनीति में सियासी हलचल धीमी नहीं हुई है। समीकरण बदलने के साथ ही एक एक दिन अहम हो गया है। कैबिनेट विस्तार पर अटकलों के बीच विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा का सियासी दाव महागठबंधन के लिए मुश्किलें बढ़ाता दिख रहा है। हालांकि सत्तारूढ़ दलों ने उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव की प्रक्रिया शुरू कर दी है, लेकिन विधानसभा सत्र के लिए 24 अगस्त का इंतजार करना भारी पड़ सकता है। आपको बता दें कि सरकार बदलने के साथ ही अध्यक्ष के इस्तीफा देने की संभावनाएं ज्यादा होती है, लेकिन सिन्हा के मामले में ऐसा नहीं है। उन्होंने पद छोड़ने से मना कर दिया है। अब उनके इस कदम के बाद महागठबंधन ने भी स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव के लिए नोटिस विधानसभा सचिव को दिया है। हालांकि आंकड़े महागठबंधन के पक्ष में है और ऐसे में सिन्हा का पद से जाना लगभग तय है।
अगली बड़ी खबर, कांग्रेस की मांग, बिहार में बने पांच डिप्टी सीएम, अनिल शर्मा के नीतीश कुमार से डिमांड, बोले तभी होगा बीजेपी का सुपड़ा साफ। जी हां, नई सरकार में नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री और तेजस्वी यादव ने उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है। मंत्रिमंडल का विस्तार होना बाकी है। कांग्रेस एक दिन पहले तक इसके लिए तैयार थी कि जो भी मंत्री पद मिलेगा मंजूर होगा। अब कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष अनिल शर्मा ने महागठबंधन की सरकार बनने पर नीतीश कुमार को बधाई दी है। साथ ही कहा कि बिहार में जाति और धर्म समाज की सच्चाई है, इसके मद्देनजर पांच उप मुख्यमंत्री का पद बनाया जाए और शपथ दिलाए तो महागठबंधन को ज्यादा ताकत मिलेगी। अनिल शर्मा ने कहा कि पिछड़ा, अति पिछड़ा, अनुसूचित जाति, मुस्लिम और स्वर्ण से एक एक उप मुख्यमंत्री बनाए। इससे 2024 ही नहीं बल्कि 2025 में भी भारतीय जनता पार्टी की कोई हैसियत बिहार में नहीं रह जाएगी। उन्होंने आंध्र प्रदेश का उदाहरण देते हुए कहा कि वहाँ पांच उप मुख्यमंत्री काम कर रहे हैं। राज्य की परिस्थितियों को देखते हुए यह करना चाहिए, इससे समाज में समरसता भी रहेगी। बड़ी खबर, खुद के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय चाहते हैं तेज प्रताप, बड़े भाई के रूप में तेजस्वी को दिया आशीर्वाद। जी हाँ, तेजस्वी यादव के शपथ लेने के साथ ही राजद का जश्न का माहौल शुरू हो गया है। सुबह से देर शाम तक राबड़ी आवास के बाहर समर्थकों का हुजूम जमा रहा। सबकी नजरें मंत्रालय पर गठन पर है। कौन कौन मंत्री बनाए जाते हैं इसको लेकर भी सभी में उत्सुकता है। इसी बीच लालू प्रसाद के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव को नई सरकार में स्वास्थ्य विभाग मिलने की उम्मीद है। वह पूर्व की महागठबंधन सरकार में भी स्वास्थ्य विभाग के ही मंत्री थे। नीतीश कुमार एवं तेजस्वी के शपथ ग्रहण के बाद उन्होंने कहा कि मुझे स्वास्थ्य विभाग मिलने की उम्मीद है। कुछ काम बाकी रह गया था जिसे पूरा करना है। वैसे भी जो जिम्मेदारी दी जाएगी उसे निष्ठा और समर्पण के साथ ही पूरा करूंगा। बड़ी खबर, राज्य में मौसम विभाग का अलर्ट, पटना समेत 22 जिलों में भारी बारिश और वज्रपात की चेतावनी। जी हां, बिहार में मौसम अचानक बदला हुआ है। भीषण गर्मी झेल रहे लोगों को अब राहत मिलने की उम्मीद है। तेज हवाएं चलने से मौसम सुहाना हो गया है। पटना समेत 22 जिलों में आज भारी बारिश और वज्रपात की संभावना जताई जा रही है। खुद मौसम विज्ञान केंद्र पटना ने अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की ओर से लोगों को घर से बाहर नहीं निकलने को कहा गया है। लोगों से यह आग्रह किया गया है कि वे सतर्क और सावधान रहे। यदि खुले में है तो जल्द से जल्द किसी पक्के मकान की शरण ले, ऊंचे पेड़ और बिजली के खंभों से दूर रहे। बड़ी खबर, अब उर्दू, आसामिया समेत इन भाषाओं में होगी इंजीनियरिंग की पढ़ाई। एआईसीटीई ने तेज की कवायद। जी हाँ, इंजीनियरिंग की पढ़ाई जल्द सभी भारतीय भाषाओं में शुरू होगी। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने इसके लिए एक विशेष मुहिम शुरू की है। इसके तहत इंजीनियरिंग की पढ़ाई अब जल्द उर्दू, आसामिया और मलयालम में होगी। इसके लिए कोर्स तैयार करने का काम तेजी से चल रहा है। साल के अंत तक पूरा हो सकता है। इंजीनियरिंग की पहले ही पढ़ाई हिंदी, मराठी व तमिल जैसे कुछ चुनिंदा भारतीय भाषाओं में शुरू कर दी गई है।
बड़ी खबर, जगदीप धनखड़ बने उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिलाई शपथ, अब संसद में बना अनोखा संयोग। जी हाँ, जगदीप धनखड़ ने गुरुवार को भारत के नए उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में उन्हें उपराष्ट्रपति पद की शपथ दिलाई। धनखड़ ने शनिवार को उपराष्ट्रपति चुनाव में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के प्रत्याशी के तौर पर विपक्ष के साझा उम्मीदवार मार्गरेट अल्वा को हराया था। वे पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल रह चुके हैं और एनडीए के ओर से उन्हें उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया था। उनके शपथ ग्रहण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित देश के कई नेता उपस्थित रहे। आपको बता दें कि यह गजब संयोग है कि अब देश के दोनों सदनों की कमान राजस्थान के हाथों में होगी। जगदीप धनखड़ और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला दोनों राजस्थान के हैं। बड़ी खबर, बिहार में कम बारिश की वजह से सूखे के हालात, किसानों को राहत देने की तैयारी में नीतीश सरकार। जी हाँ, बिहार में महागठबंधन की नई सरकार कम बारिश की वजह से उपजे सूखे के हालात से परेशान किसानों को कुछ और रियायत दे सकती है। आपदा प्रबंधन समूह की शुक्रवार को बैठक होनी है। किसानों को डीजल अनुदान और 16 घंटे बिजली के अलावा तत्काल मदद के तौर पर कुछ और सुविधाओं का ऐलान किया जा सकता है। इससे सूखे की वजह से जिन किसानों के धान समेत खरीफ की फसल प्रभावित हुई है, उन्हें लाभ मिल सकेगा। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने उनचालीस साल के सर्टिफिकेट को किया ऑनलाइन, अब घर बैठे मिलेगी सॉफ्ट कॉपी। जी हाँ, बिहार बोर्ड ने उनचालीस साल के सर्टिफिकेट को ऑनलाइन कर दिया है, अब घर बैठे सॉफ्ट कॉपी मिलेगी। बोर्ड के इस कदम के बाद अगर आपने बिहार बोर्ड से मैट्रिक या इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की है और मूल प्रमाण पत्र या अंक पत्र के लिए कार्यालय का दौर लगा रहे हैं तो आपके लिए राहत भरी खबर है। जी हाँ, बिहार बोर्ड ने उनचालीस साल के सभी सर्टिफिकेट को ऑनलाइन कर दिया है। मैट्रिक और इंटर के पास हुए छात्र अगर अपना अंक पत्र या मूल प्रमाण पत्र को दोबारा लेना चाहते हैं तो इसकी सॉफ्ट कॉपी आसानी से मिल जाएगी। इसके लिए आपको बिहार बोर्ड को बस घर बैठे एक ईमेल करना है। ईमेल से आवेदन करने के कुछ ही देर में आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। बताया जा रहा है कि अभी उन्नीस सौ तिरासी के पहले वाले सभी प्रमाण पत्रों को डिजिटल नहीं किया जा सका है। हालांकि उसे भी अपलोड करने का काम चल रहा है। प्रमाण पत्र के डिजिटल हो जाने से बिहार के बाहर रहने वाले छात्रों को आसानी से इसका फायदा मिलेगा। और अंत की बड़ी खबर, एसएससी ने निकाले तैंतालीस सौ पदों पर बम्पर वैकेंसी, इकतीस अगस्त तक करे अप्लाई। जी हाँ, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। कर्मचारी चयन आयोग ने बम्पर वैकेंसी निकाली है। एसएससी आने वाले दिनों में तैंतालीस सौ पदों पर नियुक्ति करने वाली है। खबरों के मुताबिक कर्मचारी चयन आयोग ने दिल्ली पुलिस एवं सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स में तैंतालीस सौ पदों पर नियुक्ति के लिए वैकेंसी जारी की है। इसके लिए योग्य उम्मीदवार 30 अगस्त की रात 11 बजे तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी ऑफिशियल वेबसाइट S S C dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।